नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं अंडा करी। अंडा करी बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए उबले हुए अंडा, उबला हुआ आलू। सबसे पहले हम उबले हुए अंडे को छील लेंगे। उसके बाद हमें चाहिए कटे हुए टमाटर, कटा हुआ प्याज, कटा हुआ मिर्ची, अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम अंडा को काट लेंगे इस तरह से। इसके बाद हमने एक पैन में तेल गरम होने दे दिया है। इसे हम अंडा को अच्छी तरह से भून लेंगे। जब ये थोड़ा रेड हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। इसको दोनों साइड से भूनना है ताकि इसमें से अंडा का स्मेल ना आए। ये देखिए, इस तरह से हमें इसे भून लेना है। भून कर हम इसे निकाल लेंगे। फिर हम उसी तेल में प्याज को भी भून लेंगे। प्याज को थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और थोड़ी देर पेस्ट को भी इसके साथ भून लेंगे। जब यह पेस्ट ठीक से भून जाए, जैसे अदरक लहसुन का स्मेल आए तो इसमें हम टमाटर भी डाल देंगे और टमाटर को भी इसके साथ थोड़ी देर भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें कटे हुए आलू को डाल के थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। जब ये आलू फ्राई हो जाए तो हमने थोड़ा सा आलू मैश करके रखा था ग्रेवी को थोड़ा गाढ़ा करने के लिए। ये देखिए, इसको भी मैं साथ में डाल के थोड़ी देर फ्राई कर लूँगी। इसके बाद हम इसमें मीट मसाला डालेंगे और थोड़ा चाहे तो सब्जी मसाला भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें पानी डाल देंगे। जब पानी में थोड़ा उबाल आ जाए तो हम इसमें अंडा डाल के इसे भी साथ में उबाल लेंगे। ये देखिए, अब हमारा अंडा करी तैयार है। अगर आपको हमारा ये चैनल पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।